हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। मेरा नाम है पंकज और स्वागत है एक बार फिर से आपका ghar me bagicha चैनल में। दोस्तों, रंग बिरंगे और खुशबूदार खूबसूरत gulab के फूल आखिर किसे पसंद नहीं होते। gulab जहां भी हो अपनी खूबसूरती से सबका मन मोह लेते हैं। सभी लोग इन्हें अपने गार्डन में रखना पसंद करते हैं, लेकिन समस्या ये होती है कि कई बार इस तरह के gulab के पौधे घर पर बड़ी मेहनत से लगाने के बाद भी इनमें फूल नहीं आते हैं और ये पनप नहीं पाते हैं। अगर फूल आते भी हैं तो बहुत ही छोटे छोटे फूल आते हैं या कम मात्रा में फूल बनते हैं। तो आज हम आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करने जा रहे हैं। मुश्किल से 5 जो बातें मुख्य होती हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। अगर आप ये पांचों बातें फॉलो करेंगे तो जिस तरीके से ये फूल आपको दिख रहे हैं आप इस तरीके से फूल पा सकेंगे बहुत ही आसानी से। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि वो टिप्स कौन कौन से हैं जिन्हें अपनाकर आप बहुत ज़्यादा फूल पा सकते हैं और आपका गार्डन या आप गमलों में लगा रखे हैं तो वो भी गमला जो है हमेशा हरा भरा रहे और उसमें फूल हमेशा खिलते रहें। दोस्तों, पहला टिप्स ये है कि जैसे ही बरसात ख़त्म होती है, सितंबर के अक्टूबर के महीने में आप इसकी कटाई छटाई ज़रूर कर दीजिए। जो पुरानी शाखाएं होती हैं या पतली पतली सब ब्रांचेज होती हैं उनको काट कर आप अलग कर दीजिए और हो सके तो पूरी आप कटिंग कर दीजिए। ऊपर से जितने भी नए इसमें टिलर्स निकलते हैं, जितने भी शूट्स आते हैं उनमें बहुत ही अच्छे फूल खिलते हैं। टिप नंबर 2, दोस्तों आप जब भी आपका gulab का पौधा की pruning करते हैं, उसकी ब्रांचेस को काटते हैं, तो उस समय मिट्टी में आप कंपोस्टिंग ज़रूर करें। और गोबर की खाद सबसे बेस्ट होती है gulab के पौधे के लिए, या वर्मी कंपोस्ट जो होती है वो भी बहुत अच्छा काम करती है। जो किचन वेस्ट से तैयार की हुई खाद होती है वो कम कारगर होती है गोबर की खाद की अपेक्षा। तो दोस्तों आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं, या तो आप मिट्टी में मिलाकर दे सकते हैं, कंपोस्टिंग कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये है कि यहाँ से देखिए इतना छोड़ने के बाद पौधे की दूरी, यहाँ थोड़ा थोड़ा आप मिट्टी हटा लीजिए, लेकिन जड़ें नहीं कटनी चाहिए। और यहाँ पर गोबर की जो खाद है उसको हम यहाँ पर चारों तरफ से गोला बनाकर दे देते हैं। देने के बाद इस तरीके से ढक देंगे मिट्टी से और उसके बाद हल्की watering करते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है। टिप नंबर 3, जहाँ gulab का पौधा लगा हो वहाँ पर की जो मिट्टी होती है या जो पौधे की मिट्टी है वो काली मिट्टी नहीं होनी चाहिए या चिकनी मिट्टी नहीं होनी चाहिए। दोमट मिट्टी बहुत ही अच्छा रहता है, या फिर बलुई मिट्टी हो वो भी बहुत अच्छी रहती है। अगर आप गमले में लगा रहे हैं तो आप चौथाई पार्ट उसमें जो बालू होती है वो आप ज़रूर मिलाएं, सैंड जो होती है वो उसको मिला लें ताकि उसका एरेशन भी अच्छा रहे और ड्रेनेज जो सिस्टम होता है वो भी अच्छा रहता है, जल भराव नहीं होता है। लेकिन बालू आप तभी मिलाएं जब चिकनी मिट्टी आपके पास हो या फिर काली मिट्टी हो, तभी आप मिलाएं। अगर बलुई मिट्टी है तो मिलाने की ज़रूरत बालू नहीं है। टिप नंबर 4, पौधे की जो मिट्टी होती है उसकी आप गुड़ाई निरंतर करते रहें। हर हफ्ते आपको गुड़ाई करनी है, तभी आप ज़्यादा से ज़्यादा इसमें फूल बड़े पा सकते हैं और ज़्यादा फूल पा सकते हैं, क्योंकि इसमें एरेशन होना बहुत ज़रूरी होता है। जितना ज़्यादा हवा पौधों की जड़ों में प्रवेश करेगी उतना ज़्यादा उसमें कलियां नई नई बनती हैं और इस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। टिप नंबर 5, जो सबसे ज़रूरी है दोस्तों, जहाँ भी आप gulab का पौधा लगा रहे हैं, अपने गार्डन में जहाँ पर लगा रहे हैं वहाँ पर कोशिश करें धूप जो है कम से कम 4 घंटे की धूप उसको मिले। और अगर धूप नहीं मिलती है तो उसकी बढ़वार तो होती है, उसकी जो टहनियाँ होती हैं बहुत ही पतली बनती हैं और इस तरीके से आप फूल उसमें नहीं पाएंगे। अगर फूल आते भी हैं तो बहुत छोटे आते हैं तो इस बात का ध्यान रखें, जहाँ पर पौधे को धूप मिलती हो अच्छी खासी, वहाँ पर दिन भर की धूप मिले तो सबसे अच्छा रहता है। ये देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा छाया में पौधा लगा हुआ है और इसके देखिए आप शाखाएँ कितनी पतली पतली हैं। जो फूल आते हैं वो भी बहुत छोटे आते हैं और बहुत ही कम फूल बनते हैं। तो आप कोशिश करें कि इसको जहाँ पर ज़्यादा धूप आती हो वहाँ पर लगाएँ, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है फूल इसमें पाते रहेंगे। ये देखिए बहुत ही पतली इसकी ब्रांचें होती हैं, ग्रोथ तो चल रही है लेकिन फूल बहुत कम बनते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको आज अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम मिलते हैं किसी अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, thanks for watching.